Hello my divine family, how are you all? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, ब्लेस्ड होंगे। मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का। मेरी रीडिंग को सुनने के लिए बहुत बहुत थैंक यू सो मच। मुझे इतना अप्रिशिएट करने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू। तो मैं आज आप लोगों के लिए एक मैसेज लाई हूँ ईश्वर का। बहुत ही शॉर्ट एंड क्विक रीडिंग है और आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट भी है आज। जो लोग भी अपनी लाइफ में अपने डेप्ट से परेशान हैं, कर्ज़ों से परेशान हैं, कर्ज़ा बढ़ता जा रहा है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं लाइफ में, और जिन लोगों के पास पैसा बचता नहीं है, कमाते तो हैं बहुत पर टिकता नहीं है, पैसा आ नहीं रहा है, आ नहीं रहा है, जॉब नहीं बन रही है, करियर नहीं बन रहा है, बिजनेस नहीं चल रहा है, बहुत ऑब्स्टेकल्स आ रहे हैं, इस तरह के लोगों के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट है और बहुत ही एक बहुत अच्छी न्यूज़ है। आप लोगों के पास तीन दिन का टाइम है, आज, कल और परसों, यानी कि आज धनतेरस है, कल नॉर्मल डे होगा और परसों दिवाली है। तो जो लोग भी अपने लिए हीलिंग स्पेल करवाना चाहते हैं, अबंडेंस एंड प्रॉस्पेरिटी स्पेल, यानी कि कर्ज़ों से मुक्ति के लिए, अपने अबंडेंस को अट्रैक्ट करने के लिए, यानी कि आपके पैसों में अगर कोई ब्लॉकेज आ रही है तो इस तरह की चीज़ों के लिए अगर आप लोग कोई भी हीलिंग स्पेल करवाना चाहते हैं या हीलिंग करवाना चाहते हैं ताकि आपके डेप्ट्स कम हो जाएं, आपके पास अबंडेंस एफर्टलेसली आए, प्रॉस्पेरिटी आए, तो इस चीज़ के लिए आप आज कांटेक्ट कर सकते हैं। ये हीलिंग स्पेल सिर्फ तीन दिन के लिए वैलिड है, आज, कल और परसों। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वो व्हाट्सएप कर सकते हैं, मुझे मेल कर सकते हैं। जितना जल्दी हो सके इस ऑफ़र का आप फ़ायदा उठा सकते हैं। ये ऑफ़र आपको इसके बाद नेक्स्ट ईयर मिलेगा, इस साल फिर दोबारा ये ऑफ़र आप लोगों को नहीं मिल पाएगा, क्योंकि दिवाली प्रॉस्पेरिटी और अबंडेंस का ही एक मैसेज है। तो अगर आप लोग अपने लिए ऐसा कुछ हीलिंग स्पेल करवाना चाहते हैं तो आप बड़ी ही खुशी से ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो आज मैं बहुत ही short and very quick reading लेकर आई हूँ, क्योंकि आज मैं आज मैं रीडिंग नहीं बनाना चाहती थी, बट फिर मुझे लगा कि नहीं करना चाहिए। तो रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं थैंक यू बोल देती हूँ कुछ लोगों को, जिन लोगों ने मुझे सुपर थैंक्स भेजा है, उन लोगों को बहुत बहुत thank you. Sushmita Singh ji, thank you very very much, आपके लिए मैसेज आ गया है, बी कॉन्शियस।
आपको कांटेक्ट करना चाहिए मुझे लगता है, क्योंकि बहुत ही सडन और वेरी क्विक था। ठीक है, तो कोई बात नहीं। आप देखो आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं और कोई तो बहुत ही हेविली जेलस है, बहुत नेगेटिव पर्सन आपके लाइफ में हो सकता है या कुछ ना कुछ नेगेटिविटी आपके इर्द गिर्द बहुत ज़्यादा है। कोई आपसे लगातार अपना कंपैरिजन कर रहा है, आपके पैसे से अपना कंपैरिजन कर रहा है। देख लीजिएगा अगर कोई ऐसा पर्सन है आपकी लाइफ में तो थोड़ा सा अपना बचाव कीजिए इस तरह के लोगों से ना, क्योंकि आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ जो कि मैं बहुत बहुत thank you बोलना चाहती हूँ मेरे 25,000 सब्सक्राइबर्स करवाने के लिए, thank you so so much. आप लोगों का ही आशीर्वाद है, आप लोगों की ब्लेसिंग्स हैं, आप लोगों का प्यार है। मुझे यहाँ तक पहुँचाने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत थैंक यू सो मच. चलिए तो अब कुछ ऐसे लोगों को भी थैंक यू बोल लेते हैं जिन्होंने मुझे डोनेट किया है। सुनीता प्रधान जी, बहुत बहुत थैंक यू सो मच, आपने मुझे डोनेट किया है, आप मुझे हमेशा डोनेट करती हैं। मैं आपको यही एनर्जी रेसिप्रोकेट करती हूँ जो आप मुझे दे रही हैं। इस दिवाली पर आपके पास थाउजेंड टाइम मल्टीपल होकर यही चीज़ रिटर्न आपके पास आए, यानी कि जो लोग भी मुझे डोनेट कर रहे हैं वो लोग थाउजेंड टाइम्स और मिलियन टाइम्स उनके पास यही चीज़ बिगर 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 बनकर आए, यानी कि आपकी लाइफ फुल ऑफ प्रॉस्पेरिटी भर जाएगी और एफर्टलेसली ये मनी आपके पास आएगी। ठीक है, तो सुनीता प्रधान जी आपके लिए भी अगर कोई मैसेज है तो देख लेते हैं क्या मैसेज है। द मजिशियन, तो यानी कि आप एक ऐसी पोजीशन पर हैं जहां पर आपको सिर्फ अपने लिए एक्शन लेने की ज़रूरत है। शायद आप कुछ बहुत लंबे समय से मैनिफेस्ट कर रही थी, कोई चीज़ आप अपने बारे में सोच रही थी या कोई सपना था आपका, या कुछ ना कुछ आप अपने लिए क्रिएट करना चाहती थी, बनाना चाहती थी, या आप चाहती थी कि आपको मिले, तो वो चीज़ आपके कदमों कदमों में आने वाली है, आपके वो चीज़ कदम चूमने वाली है। आपके जीवन में बैलेंस आ रहा है, कुछ ना कुछ ऐसी प्रॉस्पेरिटी आपकी लाइफ में आने वाली है जिसकी आपने कल्पना की थी। ठीक है, तो नेक्स्ट मैसेज ले लेते हैं। आ, क्या नाम है इनका? आ, Seema Gaba ji, thank you so so much, आपने मुझे डोनेट किया है, मुझे डोनेट करने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू. तो आपके लिए कोई मैसेज है, कुछ लोग लड़ना चाहते हैं आपसे। देखो कोई ऐसी सिचुएशन आपकी लाइफ में आ सकती है जहां पर कुछ लोग बेफजूल ही आपसे पंगा लेना चाहते हैं, परेशान करना चाहते हैं, रीज़न नहीं है कोई। देखो धोखेबाज लोग हैं, ठीक है, धोखेबाज लोग हैं, किसी न किसी तरह से आपसे जेलस ही है उनको। तो अगर इस तरह का जो भ्रम आ, वो लोग पाले हुए हैं कि शायद आपके पास बहुत कुछ है या आप अपनी लाइफ में बहुत कुछ क्रिएट कर रहे हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, इन सब चीज़ों में आपको थोड़ा सा कॉन्शियस रहना है। कुछ ऐसे लोग हैं जो आपके लाइफ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर देना चाहते हैं। अगर ऐसा कुछ है तो किसी भी पछड़े में फंसने की आपको ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सावधान रहिए, दूर रहिए ऐसे लोगों से, ठीक है।
चलिए तो रीडिंग स्टार्ट करते हैं। जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, जिसके साथ जो रेजोनेट हो प्लीज़ वही लें, जो रेजोनेट ना हो वो आप अपने लिए ना लें। कुछ मेरे ऐसे व्यूवर्स हैं जो हर कहानी में ख़ुद को ढूंढ ही लेते हैं, है ना, हर कहानी में ख़ुद को ढूंढ ही लेते हैं। ऐसा नहीं करना है आपने, ठीक है। चलिए अब जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और मेरे चैनल को थोड़ा सा शेयर कर दीजिए, सो that जिन लोगों को ज़रूरत है, जिन लोगों को भी प्रॉस्पेरिटी और अबंडेंस की ज़रूरत है, एक ट्रू गाइडेंस की ज़रूरत है, उन तक ये मैसेज पहुंच सके और वो लोग अपने लिए भी कुछ ना कुछ अच्छा मैसेज हासिल कर सकें और अपने लिए प्रॉस्पेरिटी अट्रैक्ट कर सकें। क्योंकि इस दिवाली मैं आप लोगों के लिए लेने वा-, लेकर आने वाली हूँ बहुत सारी अबंडेंस और बहुत सारी प्रॉस्पेरिटी। मेरे सभी व्यूवर्स के लिए मैं बहुत सारी हीलिंग करूँगी, तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं कांटेक्ट कर सकते हैं। आप लोगों के पास सिर्फ तीन दिन का समय है। ये तीन दिन फिर अब आपको नेक्स्ट ईयर मिलेंगे, यानी कि ये हीलिंग जो, अ, जो सबसे बड़ी हीलिंग होती है दिवाली के समय पर, जो लोग अपने लिए चाहते हैं ना कि उनकी लाइफ में एफर्टलेसली पैसा आए, स्ट्रगल ख़त्म हो जाए, तो वो लोगों के पास सिर्फ तीन दिन हैं। इन तीन दिनों का आप लोग फ़ायदा उठा सकते हैं। चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं अब। आ, एक मैसेज आ गया है, देखिए टेम्परेंस कार्ड है। टेम्परेंस कार्ड यानी कि आपके जीवन में बैलेंस आ रहा है, बैलेंस ला रहा है आपके जीवन में। आप किन्हीं चीज़ों से आप मूव ऑन कर रहे हैं, कहीं पर जहां आप, आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ चीज़ें ख़राब हुई थी या किसी ने करने की कोशिश की थी, तो वहाँ से आपने देखो मूव ऑन किया है। ये कोई लोकेशन हो सकती है, कोई सिचुएशन हो सकती है जहाँ से आप आगे बढ़ गए हैं और आप आगे निकल आए हैं। आपने किसी भी नेगेटिव चीज़ को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं दी है, बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं की है, सिर्फ अपने बारे में सोचा है और आपने बहुत अच्छा सोचा है। बेहतर यही है कि आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ें। ओके, तो इस दिवाली आपके पास धन आ रहा है बहुत सारा, कहीं ना कहीं से तो आ रहा है, यानी कि लक्ष्मी जी मेहरबान हो गई हैं आप पर और पैसे की बरसात करेंगी, ठीक है।
एक कार्ड और आ गया है जो कि द डेथ कार्ड है, ठीक है। आपकी लाइफ में एक नई शुरुआत होने वाली है। ये इस दिवाली भी कुछ ना कुछ आपके लिए बेहतरीन हो सकता है, कुछ ना कुछ अच्छा हो सकता है। नाइट ऑफ पेंटिकल्स, ओके, तो देखिए यहाँ पर ना कुछ ऐसे लोग भी हैं जो शायद आपके धन की चोरी करने के बारे में सोच रहे हैं, या कोई आपसे कुछ ना कुछ बातचीत करने के बारे में सोच रहा है। ये कोई मेल है। इस दिवाली शायद कुछ ना कुछ, कुछ तो देखो आपके लाइफ में आ रहा है, कुछ रुक रहा है, कोई रुक रहा है, कोई बात करने के बारे में सोच रहा है, बट सोच रहा है, सोच रहा है, सोच रहा है, कर नहीं रहा। सेवन ऑफ वॉन्ड्स झांक रहा है। कोई जो है आपकी ज़िंदगी में ना चीज़ों को ख़त्म सा कर देना चाहता है। किसी को बड़ी जलन है, क्यों आपकी लाइफ में इतनी प्रॉब्लम्स नहीं आ रही हैं, क्यों आपकी लाइफ प्रॉब्लम फ्री हो गई है, क्यों आपकी लाइफ में इतनी इतना बैलेंस आ गया है, क्यों आप इतने बैलेंस्ड हैं, स्टेबल क्यों हैं आप, खुश क्यों हैं, शांत क्यों हैं, परेशान क्यों नहीं हैं। तो कुछ ऐसी एनर्जी आ रही है, ठीक है। फोर ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है। फोर ऑफ पेंटिकल्स यानी कि आप अपनी लाइफ में पैसा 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 कमाने वाले हैं, कहीं से पैसा आ रहा है आपके पास, ठीक है। The empress, okay, the empress आई है, रिवर्स आई है, ठीक है। आपके लिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स मुझे झांक रही थी, यानी कि यहाँ पर कोई जो औरत आपके जीवन में बहुत ज़्यादा जिसने बदतमीज़ी की है वो अब आपके जीवन से जा रही है, यानी कि इस दिवाली अगर वो कुछ कर रही है तो कुछ हो नहीं पाएगा। द सन कार्ड, ठीक है, आपके जीवन की शुरुआत को, आपके जीवन के इस बहुत बड़े बदलाव को ये रोक नहीं पाएगी। यहाँ पर ये जो औरत है ये आपके पैसे को ख़राब करने की कोशिश कर रही है इस दिवाली, जो कि नहीं हो पाएगा। पैसा नहीं रुकेगा, पैसा इसी का रुकेगा। ओके, टू ऑफ स्वॉर्ड, ये रिवर्स आया है, ठीक है, यानी कि आपके ऊपर स्पेल करने की तैयारी चल रही है किसी की इस दिवाली। वाओ, तो जो स्पेल करने की तैयारी कर रहा है उसका तो रिजल्ट आ गया पहले ही, इसका स्पेल तो इसी के पास वापस लौट जाएगा, क्योंकि आप तो मास्टर हैं, यू आर द मैजिशियन, है ना। चलिए थोड़े से कार्ड्स और ले लेते हैं, फिर रीडिंग स्टार्ट कर देती हूँ कि आपके लाइफ में ना कुछ ऐसे लोग हैं। देखो यहाँ पर कोई आपसे बातचीत करने के भी बारे में सोच रहा है इस दिवाली। ये जो भी लोग हैं आप इन्हें जानते होंगे क्योंकि पास से ही आ रहे हैं। अगर आपसे बात करने के बारे में सोच रहा है तो आप जानते हैं। <clears throat> क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, Nine of wands. कोई ना डर रहा है जैसे आपसे बात करने से, कोई बहुत ज़्यादा डर रहा है आपसे बात करने से, कोई आपसे बात तो करना चाहता है बट डर डर के, डर डर के, डर डर के। आपकी लाइफ में कुछ चीज़ें ऐसी आ रही हैं जो बहुत सारी, मतलब बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं आपकी लाइफ में, ठीक है। नच बहुत ही प्रोग्रेसिव सी ग्रोथ है आपकी लाइफ में, ठीक है, और आप आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पर ना कोई पर्सन है जो आपसे किसी तरह की मदद मांगना चाहता है, हिम्मत नहीं जुटा पा रहा है, वो आपसे बात करना चाहता है, ठीक है। उसको अपना थोड़ा सा अपने बारे में आ, शायद उसकी लाइफ में ना प्रॉब्लम्स चल रही हैं। यहाँ पर देखो कोई ऐसा इंसान है, आप जानते हैं इसे, ये आपसे बात करने के बारे में सोच रहा है, इसकी लाइफ में प्रॉब्लम्स चल रही हैं। प्रॉब्लम्स कुछ ऐसी हैं कि मटेरियलिस्टिक बहुत ज़्यादा स्लो है ये बंदा, मतलब मटेरियलिस्टिक लाइफ इसकी बहुत डिसबैलेंस्ड है, तो ये आपसे बात करना चाहता है, पैसे से संबंधित कोई बातचीत करना चाहता है, करियर से संबंधित, या कोई ना कोई किसी ना किसी चीज़ के विषय में, मतलब इसको ना हेल्प चाहिए आपसे, तो ये बंदा हेल्प मांगने से थोड़ा कतरा रहा है। देख लेना कौन है ये, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे तो धोखा भी झांक रहा है। ओके, तो यहाँ पे टेन ऑफ पेंटाकल्स आया है। आपके फैमिली में भी ना कोई कुछ ना कुछ झगड़ा वगैरह जैसा कराना चाहता है। जजमेंट आ गया है पहले ही, करा के दिखाओ, करके दिखाओ परेशान। ईश्वर कह रहा है करके दिखाओ, करो, तुम क्या कर सकते हो। हम्म, कोई ना कोई बंदा ना आपसे बातचीत करना चाहता है, किसी विषय में बातचीत करना चाहता है, लेकिन ना हिम्मत नहीं जुटा पा रहा, और कभी हिम्मत करके एकदम आगे आ तो जाता है लेकिन फिर पीछे हट जाता है। जो भी है देख लेना। <laughs> मैंने बोला था ये कार्ड ना बहुत देर से झांक रहा है। थ्री ऑफ पेंटाकल्स, कोई आपसे मदद मांगना चाहता है और उसको एक्चुअली बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर वो आपसे बात करने की हिम्मत नहीं भी करता है ना, तो भी उसको बहुत ज़रूरत है आपसे बात करने की। तो यहाँ जो भी बंदा है थोड़ा देख लेना, कर सकते हो तो आप कर दीजिए, मगर किसी मुसीबत में आपको फंसने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में है तो देख लेना किस तरह की मदद मांग रहा है कोई। ओके, तो यहाँ पर आ गया है फोर ऑफ वॉन्ड्स, जो कि किसी बहुत बड़ी खुशी को रिप्रेजेंट करता है, लेकिन यहाँ ना हताशा और निराशा वाली एनर्जी बहुत ज़्यादा आई है। थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आ रहा है। चलो रीडिंग स्टार्ट कर लेते हैं अब, ठीक है। देखो यहाँ पर ना ये जो है ये आपकी पोजीशन है, आप अपनी लाइफ में ना बहुत ही बैलेंस्ड जगह पर हैं अब, यानी कि आप अपनी लाइफ में टोटली बैलेंस्ड हैं, बैलेंस बनाया हुआ है आपने अपनी लाइफ में, चीज़ें बहुत बेहतरीन चल रही हैं आप आपकी लाइफ में। आपने किसी जगह को छोड़ा है, नई जगह पर शिफ्ट हुए हैं, या तो फिर आपने किसी सिचुएशन को छोड़ा है, किसी इंसान को, या कोई सिचुएशन हो सकती है, कोई परिस्थितियाँ हो सकती हैं, कोई रिश्ता हो सकता है जिसको आपने छोड़ा है। तो यहाँ पे वो कुछ ऐसी एनर्जी आ रही है जो कि आपकी किसी चीज़ को छोड़ने को रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। <coughs> आपकी लाइफ में पैसे की बरसात होने वाली है। पैसा तो देखो ईश्वर जो है ना आपके हक का किसी को नहीं खाने देंगे। यहाँ पे ऐसे बहुत से लोग हैं जो चाहते तो हैं आपके पैसे पर नज़र तो लगा रहे हैं, बट ईश्वर की रहमत हो रही है कि वो आपके पैसे को चोरी कर नहीं पा रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा कॉन्शियस रहिएगा। ये आपके बहुत नियर अबाउट लोग हो सकते हैं या फिर आपको जानते हैं ये लोग, और ये जो भी लोग हैं ये बहुत मीठे हैं ज़ुबान से, यानी कि आपके साथ बहुत अच्छे बनने की कोशिश करते होंगे। आपके जीवन में ना हर एक बुरी चीज़ अब ख़त्म हो रही है, हर बुरी चीज़ ख़त्म हो रही है, ठीक है। और यहाँ पर नाइट ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी आई है। कोई आप इस आपके जो धन है ना इसको रोक देना चाहता है, पैसे को रोकने वाली एनर्जी आई है, यानी कि कोई स्पेल करने की प्लानिंग कर रहा है, स्नैच करना चाहता है। किसी को ऐसा लग रहा है कि आपके पास बहुत पैसा है, ठीक है। ये कोई आपका जान पहचान का हो सकता है। देखो दिवाली पे लोग ये सब बहुत करते हैं, तो यहाँ पे ना कोई आपका पैसा चोरी करने की कोशिश कर रहा है। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे ईश्वर ने भंडार तो बनाए हुए हैं और इंसानों के लिए कि आप जितना चाहो उतना मांग लो, जितना चाहो आप अपने लिए ईश्वर से मांग लो और ले लो, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे मूर्ख लोग हैं जिनको दूसरों से ही छीनना है। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे आपके घर में बहुत सारा खाना तो बना हुआ है और सब बैठे हुए हैं खाने, लेकिन कुछ बच्चे होते हैं शैतान से, या कुछ कोई शैतान टाइप इंसान होता है ना, उसको सिर्फ दूसरे की थाली में जो पकवान होता है वही खाना है। उसको देखता है कि ये इसके पास ज़्यादा है, जबकि वही चीज़ें सबको परोसी गई हैं और घर में बहुत कुछ है, लेकिन फिर भी उसे दूसरे से छीनना है।
ये बिल्कुल ऐसी एनर्जी है, ठीक है? तो यहाँ पर जो है ना कोई आपके बैलेंस को ख़राब करने की कोशिश कर रहा है, बैलेंस को ख़राब करना चाहता है, बट ये लगातार चीज़ें जो हैं बैकफायर होंगी। आप प्रोटेक्टेड हैं, टोटली प्रोटेक्टेड हैं, बिल्कुल भी घबराना नहीं, पूरी तरह से आप प्रोटेक्टेड हैं। तो आपके जीवन में धन आ रहा है, ठीक है। मैंने यहाँ पे कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं। यहाँ पर आपके पास पैसा आ रहा है, पैसे की बरसात कुछ इस तरह से होगी ना कि आपके, देखो ये जो बंदा है ना, इसके सर के ऊपर भी पैसा है, ध्यान से अगर आप देखें तो ऐसे देखो, इसके सर पे भी पैसा है, इसके हाथों में भी पैसा है, इसके पैरों में भी पैसा है, पैसा ही पैसा है और सबसे टॉप पे बैठा है। यानी कि इस समय जो है ना आपके पास बहुत सारा पैसा आने वाला है, धन वर्षा होने वाली है। लक्ष्मी बहुत मेहरबान है आप पे, जो भी हैं आप, बड़ी खुशी की बात है। ये जो भी है षड्यंत्र रचने की कोशिश कर रही है ना, इस पोजीशन पर ईश्वर आपको बिठाने वाले हैं। और ये जो लेडी है ना, ये कुछ इस तरह की पोजीशन पर आई है। ये जो लगातार आपके ऊपर टोने टोटके टोने टोटके टोने टोटके करती रहती है और आपके पैसे को छीनने की कोशिश में लगी रहती है, इसको ईश्वर ने उल्टा टांग दिया है, कुछ नहीं कर पाएगी। तो आप प्रोटेक्टेड हैं, डरने की ज़रूरत नहीं आपको, ठीक है। आपके एक बहुत ही भयानक शुरुआत हो रही है, एक बहुत ज़बरदस्त आपको, देखो कुछ ना कुछ तो आपके पास ना कोई गुड न्यूज़ आ सकती है दिवाली पे आपके पास, या कोई कुछ ना कुछ अच्छा ऑफर आ सकता है, कोई नया काम मिल सकता है, कहीं से पैसा आ सकता है। तो देखिए यहाँ पर जो है ना आपके इस दिवाली देखो कोई ना कोई अच्छी चीज़ मिल सकती है, कोई ना कोई गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है, या कुछ ना कुछ नई शुरुआत हो सकती है, कुछ आपके जीवन में आने वाला है जो कि बहुत ही बेहतरीन है। यहाँ पर कोई सोच रहा है कि इस दिवाली क्यों ना आपसे वो छीन लिया जाए, तो जो छीनना चाहता है वो कर तो नहीं पाएगा ऐसा बिल्कुल भी, बट आप प्रोटेक्टेड रहिएगा। मेरी तरफ से प्रोटेक्शन ले लीजिएगा आप, क्योंकि यहाँ वैसे तो आपकी इस मतलब आपकी लाइफ में ना कुछ ना कुछ टर्निंग पॉइंट आएगा इसके बाद, कुछ बहुत ही बदलाव आएगा आपके जीवन में। कोई काम आपका बहुत अच्छे से शुरू हो सकता है, कुछ ना कुछ फेमस भी हो सकते हैं आप बहुत ज़्यादा, पैसा बहुत आ सकता है, या काम आपका क्विकली चलना स्टार्ट हो जाएगा। मतलब आपकी लाइफ में कुछ तो बहुत ज़बरदस्त आ रहा है जिसको कुछ लोग हैं। देखो आपकी लाइफ में ना ये अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर बहुत अच्छे, बहुत अच्छे मंथ्स हो सकते हैं, बहुत अच्छा टाइम है। टर्निंग पॉइंट आएगा आपकी लाइफ में, एक अलग ही दिशा में घूम जाएगी ज़िंदगी आपकी ना, टोटली फ्रूटफुल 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 रहेगी। बट यहाँ कोई है जिसको बड़ी खुजली है, डाइजेस्ट ही नहीं हो रहा है उसको कि आप आगे बढ़ क्यों रहे हैं। यहाँ आपके ऊपर ना कन्फ्यूजन स्पेल भी करने की कोई कोशिश कर रहा है।
देखो, कुछ ऑफ़र मिल सकता है आपको, कोई पर्सन आपकी लाइफ में आ सकता है, आ, या तो कोई प्रपोजल भी मिल सकता है आपको। मतलब कुछ तो बहुत बेहतरीन आपकी लाइफ में ऐसा होने वाला है जो आप, आपकी इच्छा कोई पूर्ति होगी, ठीक है। यहाँ पर कोई स्पेल कर रहा है, कंफ्यूज कर देना चाहता है आपको और आपका ना समय ख़राब कर देना चाहता है, दिमाग घुमा देना चाहता है, टेंशन एग्जाइटी में डाल देना चाहता है। नहीं हो पाएगा ऐसा, बैकफायर होगा ये, ठीक है। आपके साथ ना कोई एंटिटी अटैच कर देना चाहते हैं, यानी कि आप अपनी लाइफ में ना सुखी ना रहो, ठीक है। ये देखो, ये जो लेडी है ये बहुत ही पावरफुल और इंडिपेंडेंट वुमेन है और ये किसी नए रिश्ते में जुड़ने के लिए तैयार बैठी है। यानी कि आप भी अपने जीवन में कोई ऐसे पर्सन हो सकते हैं जो किसी नए रिश्ते में जाने वाले हैं, जाना चाहते हैं। तो यहाँ पर उस चीज़ को लगातार रोका जा रहा है। ये जो है ये बिल्ली बनी हुई है, ये बिल्ली जो है कोई नेगेटिव चीज़ है जो आपके साथ कोई अटैच करना चाहता है ताकि आपके लाइफ में ना चीज़ों को ख़राब किया जाए। यानी कि आपके साथ अगर कोई नेगेटिव चीज़ अटैच हो जाएगी तो जब वो अटैच हो जाएगी तो आपसे सारे गलत काम आप ही के हाथों से करवाएगी, ठीक है। यहाँ पर कुछ ऐसी एनर्जी है कि कोई जो है आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसा नेगेटिव करना चाहता है जो आप ही के हाथों से हो, ताकि किसी को कुछ पता भी ना चले और ब्लेम भी ना आए और फिर ये कहें कि तुमने खुद ही तो ख़राब किया सब कुछ। तो आपके हाथों से ही चीज़ों को कोई ख़राब करा देना चाहता है। आपकी फैमिली में भी प्रॉब्लम्स क्रिएट करना चाहता है, झगड़ा हो सकता है कोई। पैसा आपकी फैमिली से स्नैच करना चाहता है, कोई मटेरियलिस्टिक चीज़ होगी, छीनना चाहते हैं उसको, एक दूसरे के खिलाफ कर देना चाहते हैं। तो ये जो भी बहुत ज़्यादा शाना बन रहे हैं ये अपना ही सर्वनाश कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता है, ठीक है। ऐसा कुछ भी आपके जीवन में होने वाला नहीं है। आप पूरी तरह से सेफ हैं, पूरी तरह से प्रोटेक्टेड हैं, पूरी तरह से आप जो हैं सुरक्षित हैं। यहाँ थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है। यहाँ पर कोई तो थर्ड पार्टी मुझे नज़र आ रही है या कोई ना कोई पर्सन जो हिम्मत नहीं जुटा पा रहा है शायद, या ये कोई तो है जो आपसे मिलना चाहता है, कोई ना कोई बात करना चाहता है या फिर आपके साथ रिश्तों को मेंटेन करना चाहता है। मतलब कोई है जो सोच तो रहा है बहुत ज़्यादा लेकिन कोशिश नहीं कर रहा, तो हो सकता है कि वो कोशिश करे, आपसे बातचीत करे। आपके जीवन में कोई है ऐसा जो आपसे बातचीत बातचीत करना चाहता है, कर भी सकता है ये, ठीक है।
और यहाँ पर जजमेंट पास हुआ है। तो देखो यहाँ पर जो है कोई आप आप अपनी लाइफ में ना किसी के साथ आगे बढ़ सकते हैं या इसी टाइम पीरियड में कोई प्रपोजल भी मिल सकता है आपको। और यहाँ पर कोई जो है किसी ना किसी के साथ मिलकर कुछ ना कुछ करने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पे ना बहुत सी चीज़ें एक साथ आई हैं, बहुत सी चीज़ें एक साथ आई हैं जिस पर जजमेंट पास हुआ है। आपके जीवन में ना आप जैसे किसी से मिलोगे, किसी से बातचीत करोगे, कोई नया रिश्ता शुरू हो सकता है आपकी लाइफ में। तो अगर कोई नया रिश्ता शुरू हो सकता है तो वो इस मंजिल तक पहुंचेगा। यूजुअली ये शादी का ही कार्ड होता है, यूजुअली ये अबंडेंस और प्रोस्पेरिटी का कार्ड होता है। डबल वन डबल वन की एनर्जी यानी कि अबंडेंस एंड प्रोस्पेरिटी एफर्टलेसली आपकी लाइफ में आएगी। तो यहाँ पर ना कोई बहुत ही क्रूर सी नज़रें आपके ऊपर डाल के सोच रहा है कि आपके जीवन में चीज़ों को ख़राब किया जाए, लेकिन वो चीज़ें ख़राब नहीं होंगी। आपके ऊपर स्पेल तो होगा लेकिन वो स्पेल काम नहीं करेगा। और जजमेंट पास हुआ है यानी कि ईश्वर जो है पूरी तरह से देख रहे हैं आपको कि अगर कोई कोशिश कर रहा है आपके जीवन में प्रॉब्लम्स लाने की, चीज़ों को ख़राब करने की, तो वो नहीं हो पाएंगी। ओके, तो देखो तीन कार्ड एक साथ आए हैं, मैं बता देती हूँ कौन कौन से हैं। टेन ऑफ वॉन्ड्स आया है, यानी कि आपके जो आपके ना लाइफ में मुसीबतों से आपको भर देना चाहता है। अचानक ही आपके ना पैसा ख़राब हो जाए, पैसा बर्बाद हो जाए, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ जाए, एकदम से आप कुछ कर ही ना पाओ, कोई डिसीज़न ना ले पाओ, कोई चीज़ ना कर पाओ, मुसीबत में फंस जाओ। ये रिवर्स आया है कार्ड। आपको कोई चीज़ मिलने वाली है जो आप बहुत लंबे समय से कोशिश कर रहे थे, ट्राई कर रहे थे, मिलते मिलते रह जाएगी, या तो मिलते मिलते आपको आपका दिमाग घूम जाएगा और आप समझ नहीं पाओगे और वहाँ से मूव ऑन कर लोगे। यहाँ देखो ये चंद्रमा बना है जिसके ऊपर ग्रहण लग गया है, आधा बन रहा है। ये कार्ड भी रिवर्स आया है। और इसके बाद आए हैं सबसे बड़े महाशय, द डेविल, रिवर्स आया है। यानी कि आप जिससे भी अपनी लाइफ में मिलें या जिसके भी साथ कोई बातचीत शुरू करें या कोई नया काम शुरू कर सकते हैं, नई चीज़ें शुरू कर सकते हैं, तो जो भी पर्सन है यहाँ पर जिसके साथ आप कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, नई शुरुआत करना चाहते हैं, तो यहाँ पर कोई आपके साथ ना, मैंने बताया कि कोई नेगेटिव चीज़, नेगेटिव इंटेंटिटी, नेगेटिव कोई चीज़ आपके साथ अटैच कर देना चाहता है और ये जो भी ऑफ़र कोई आपको देना चाहता है, इसको ख़राब कर देना चाहता है। कोई नेगेटिव एंटिटी आपके साथ अटैच करना चाहता है जो कि रिवर्स आई है, ये अटैच नहीं हो पाएगी आपके साथ। ठीक है? ओके। और आपकी जो लाइफ है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। एस ऑफ़ स्वॉर्ड का कार्ड आया है। यानी कि आप अपनी लाइफ में अभी जो भी डिसीज़न लेना चाहते हैं, वो पूरी तरह से फ्रूटफुल रहेंगे। यहाँ पर ना प्यार वाली एनर्जी बहुत ज़्यादा आ रही है, यानी कि कोई प्यार आपके जीवन में आ सकता है। ठीक है? कोई प्यार भी आपके जीवन में आएगा और ये प्यार आपके जीवन में कोई ना कोई नई बहुत अच्छी शुरुआत भी लेकर आएगा। कोई ना कोई नया काम, नई चीज़ें, कुछ ना कुछ अच्छा शुरू हो सकता है आपके जीवन में। कोई बहुत अच्छी चीज़ आपके जीवन में शुरू हो सकती है। पैसा भी आ रहा है, प्यार भी आ रहा है, शादी भी आ रही है, बड़ी सारी चीज़ें एक साथ आ रही हैं। किसी को जलन है आपसे आपसे अपना कंपैरिजन करता है कोई, करती है कोई। तो जो करती है तो इस इस समय ना देखो, ये जो है ये रिवर्स आई है, ये महाशय भी रिवर्स आए हैं, ठीक है। तो ये जो लोग जो बहुत ज़्यादा होशियार बनते हैं वो लोग रिवर्स आए हैं, यानी कि कुछ आपके ऊपर करने की कोशिश तो करेगा, ये कोई मैरिड लेडी भी हो सकती है, मैरिड है लेडी जो भी है ये, तो ये जो भी आपके ऊपर करेगी वो इसी के सर पे जाके फटेगा। आप टोटली अबंडेंट हैं, प्रॉस्पेरिटी से भरे हुए हैं, आपके ऊपर कोई मुसीबत नहीं आ पाएगी, आपकी जीत निश्चित है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं या जाने की कोशिश कर रहे हैं या सोच रहे हैं, किसी से बात कर रहे हैं, तो रिश्ता आगे ज़रूर बढ़ेगा, कोई प्रॉब्लम आपकी लाइफ में नहीं आएगी, ठीक है। कोई प्रपोज़ल मिल सकता है आपको, कोई आपसे बातचीत कर सकता है, कोई ऑफ़र मिल सकता है, कुछ तो ज़रूर मिलेगा आपको जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। तो जो भी है सोच समझ कर डिसीज़न लीजिएगा, अपनी क्लिनजिंग करते रहिएगा और नाम जो भी सिमरन करते हैं वो भी सिमर सकते हैं, तो आप पूरी तरह से खुद को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। यानी कि कोई स्पेल अगर होता है तो आपके ऊपर काम नहीं करेगा, आप टोटली प्रोटेक्टेड रहेंगे, ठीक है। तो ये रीडिंग थी आपके लिए आज, आई होप आपको अच्छी लगी होगी। तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट देना चाहती हूँ कि इस दिवाली जो लोग भी अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा पैसे को लेकर परेशान हैं, पैसे को लेकर उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा तंगी चल रही है, कर्ज़ा बहुत बढ़ रहा है, बहुत ज़्यादा उनकी लाइफ में डेप्ट्स हैं, पैसा कमाते हैं बस बचता नहीं है, जितना भी पैसा आता है सारा खर्च हो जाता है, थोड़ा भी नहीं बचता है, हर जगह आप इन्वेस्ट करते हैं लेकिन फ्रूट नहीं मिलता, बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है, पैसा तो जा रहा है लेकिन वापस उतना नहीं आ रहा, यानी कि आपकी लाइफ में टोटली मनी प्रॉब्लम जो भी है, अबंडेंस एंड प्रॉस्पेरिटी से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स हैं, अगर आपकी लाइफ में ऐसा कुछ चल रहा है और आप इस Diwali abundance and prosperity healing spell का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आपके पास सिर्फ तीन दिन का टाइम है। इन तीन दिनों में आप अपने लिए abundance and prosperity spell healing करवा सकते हैं, यानी कि आप अपने फाइनेंस को ठीक कर सकते हैं, अपनी अबंडेंस को ठीक कर सकते हैं, अपने लिए प्रॉस्पेरिटी को अट्रैक्ट कर सकते हैं, ताकि आपके जीवन में बहुत ही एफर्टलेसली पैसा आए और धन वर्षा हो और आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रगल ना करना पड़े। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है थोड़ा सा पैसा कमाने के लिए भी। तो यानी कि आप अगर चाहें तो अपने लिए ऐसे हीलिंग स्पेल करवा सकते हैं जिससे आपको अबंडेंस और प्रॉस्पेरिटी एफर्टलेसली अट्रैक्ट हो जाए, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े, थोड़ी मेहनत में ही आपको आपकी मेहनत का फल मिल जाए और पैसा आपका जो रुका हुआ है, फंसा हुआ है, कहीं पर मिल नहीं रहा, कर्जा बढ़ रहा है, वो कम नहीं हो रहा है, पैसा रुक रुक के आता है या फिर रुकता बहुत ज़्यादा है, तो आप इस दिवाली इन हीलिंग स्पेल का फ़ायदा उठा सकते हैं। अबंडेंस एंड हीलिंग स्पेल आप अपने लिए करवा सकते हैं। आपके पास सिर्फ तीन दिन है, आज, कल और परसों, यानी कि आज धनतेरस है, कल छोटी दिवाली है और परसों दिवाली है। तो जो लोग भी ज्वाइन करना चाहें, अपने लिए हीलिंग करवाना चाहते हैं, बड़ी खुशी से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं, आपको मेल पर डिटेल मिल जाएगी, व्हाट्सएप पर डिटेल मिल जाएगी और जो भी डिटेल्स होगी आप उस पर रिवर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए बस यही इन्फॉर्मेशन थी आप लोगों के लिए। आई होप आपको समझ में आया होगा। और एक और इन्फॉर्मेशन है, दो नवंबर से मेरा एडवांस टैरो कोर्स स्टार्ट हो रहा है। जो लोग भी ज्वाइन करना चाहते हैं वो भी बड़ी खुशी से ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, कल फिर आऊँगी मैं एक नए मैसेज के साथ। तो अब मुझे परमिशन दीजिए, कल फिर मिलते हैं एक नए मैसेज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।